हमके सारी यालियादू सबके गोर चोके गोर लगत दनी आज बड़ी दुख के सांथ लाए बैल बनी हम और इस अजे काफी दिन से आज थोड़ा सा छुटी मिला ला हमके सुटिंग से क्योंके संडे के जी गिया कौनों काम ना होला हैदराबाद में शूटी रहला पस आउन्स खाती हम आईल बनी कि जितना से जितना हो सके वह सब मदद करी यो बच्चा के ताकि यो बच्चा जल्दी से ठीक हो कि हमनी के बीच में खेलल सुरू कर दे और हम एक हाती लाए बाई बनी कि हम जितना कंपणी के गाना दी ही ले अदेतानी सबसे रिक्वेस्ट यह बाद कि रहो लोगी हमार पेम ऐसे जे एक बात के खुशी भी वह हमके कि जो आज तक ले कलकार बंदु से आज तक ले के हो मदद ना करता ला कौनों भी आपता में के हो कहीं ना जाता ला लेकि आज अपना कलकारन पर गर्व होता हमके कलकारन पर खुशी भी होता कि हर कलकार आज कुछ कलकार हर कलकार त लेकि जे भी फिरी बा, जे बिहार में बा, हम हूँ रहती तो हम हूँ जेती, लेकि हमारे टीम से जितना भी हो सकता हम मदद कराई के कोशिस करतानी, मदद करतानी, लेकि हम चाहतानी कि हमारे कमपणी नहीं तो 25 से 30 को कमपणी बा, वो कमपणी से रिक्वेस्ट करतानी कि तो आज का बच्चा है वह तो हमारा दैी तो बनता है कि उसका मदद करें उस बच्चे को अगर हम इतने बिहारी होकर इतने भज़बुरी भासा होकर अगर उस बच्चे को नहीं बचाये तो कोई मतलब नहीं इसलिए मैं चाहता हूँ और में कुछ कलकार बन्दू अपने जो पर भारी हैं जो लोग इसे जागरुकता को फैलाए हैं मैं उनका सुक्रिया आदा करना चाहता हूँ कि आपने एक ऐसा मुहिम छेड़ा की हम तक बाते पहुँची बहुत सारे ऐसे लोगों तक वो बाते पहुँची और उस बच्चे का मदद हो रहा है और मैं फिर से एक बर कह रहा हूँ अपने कंपनी मालिकों से कि आप लोग लीज उस बच्चे का मदद करिये क्योंकि हम सबका बच्चा है वो आयान्स का जो अंस है हमारे सबके अंदर है और मैं अपने भाईयों से कहना चाहता हूँ जो हमारे संगीत से तर से जुड़ा हुए कि आप कुछ जैस गाना गा रहे हैं इसका पैसा हम सारा यूटूब से जो आएगा उपैसा हम उस बच्चे के मदद के लिए देंगे जी नहीं अब 6 महिना यूटूब के बाद पैसा ही ता नेउता कियाटावाला काम बां किनेउता कि OUT-गा आए तो पूरी पाकी तह लिहित लुखाई तो 6 महि मजणा तक बच्चा वेट नहीं करेगा क्योंकि उसकी बिमारी बहुत भैंकर भैवाना है बहुत हलकी नहीं है कि छे महिना बरदास कर पाएगा to आप वो गाना ना गाके आप कोई लोग गित गाई है दे भी गित गाई है छट गाई है गा के आप company को बीज़ कर और उस payment को डोनेट कर दीज़े उस बच्चे के लिए उस बच्चे का help हो जाएगा तो तुरंत help की जरूरत है हमें गाना गा के 6 महीना वेट तो कोई नहीं करेगा न तो इसलिए मैं चाहता हूं कि ये घड़ी जो है हम सब को एक जुट होके बड़ी अच्छी बात है कि बीचार धरा बदल रहा है समाज के और सबको बदलना चाहिए मेरे काने का मतलब कि हम सब का दैट बनता है ये कलकार बंदू हो चाय जो भी हो वो बनता भी है जंता के आसरवाद और प्यार से और उसी जंता में से वो एक बच्चा है हमारा कि उसके माबापने भी हमें कभी प्यार दिया है देते हैं तो हमारा भी दवित बनता है कि उसकी दुख और सुक में साथ रहे हैं तो इसलिए मैं चाहता हूं कलकार बंदों से खास करकर कि गाना गा के नहीं गाना गा के बेचिए ना आप आप लाख रुपे में दो लाख में बेशते हैं तीन लाख में बेशते हैं या पांच लाख में बेशते हैं आप वो बेश कर तुरंत उसके डोनेट करिए तुरंत उस बच्चे के लिए हेल्फ करिए ताकि उस बच्चे को ज्यादा से ज्यादा हेल्फ हो सके तो मेरी मेरी प फैसा दिजीए मद दिजी लेकि प्लीज उस बच्चे का मदद जितना हो सके अप एक गाना मेरे तरफ से लिजी फिरी वर प् пам, फशी रेखिये करें पक लिए करीए था कि उस बच्चे का ज्यादा से जितना हो सके उस बच्चे के मदद के लिए आप अपने इस जगरुपता को जारी रखिए और ताकि लोगों तक ये चीजे पहुँच जाए और कुछ मदद हो सके सबसके हाथ और हम सबकाता ही तो बनता है हम इतने सारी लोग हैं और हम चाहें तो क्या एक बच्चा नहीं संपर के लोग हैं जो कपेबल एंजो कपेबल नहीं भी हैं जो सौ रुपे का ही छंता था मैं उनकी मैं उन्से भी रिक्वेस्ट कर रहा हольше है तो आप सब भी रिक्वेस्ट कर कर और उस बच्य unser को अपνे गोद में खिलाने के Permake के लिए आजिवन भर प्यारolutकर करने के लि थोड़ा थोड़ा करके सब लोग अगर करिएगा तो साइद उस बच्चे का जीवन बन जाएगा तो प्लेज आप सब से रिक्वेस्ट हैं कि उस बच्चे के जीवन के लिए मेरे जोली में भीग डाल दीजिया उस बच्चे के रूप में उस बच्चे को देखने के बाद के और आप सब के गोद में खेलें, तो प्लेज सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लेज आप सब और मेडिया पर बारी से फिर से रिक्वेस्ट कर रहा हूं। कि आप लोग प्लेज इस मोहिम को ज़्यादा से ज़्यादा फैलाईए ताकि उस बच्चे का मददत हो सके। कलकार बंधू को फिर से अधन्यवाद दे रहा हूं कि आप लोग बहुत अच्छा कर रहे हैं। इसाही करने की जरूरत है हम सबको कि जो हमें बनाया है उसके बीच में हमें जाकर उसका हेलफ करना चाहिए। ये एक बिमारी की बात नहीं है जिस भी प्रोब्लम में हो हमारे बिहार का नागरिक या यूपी का नागरिक या हमारे भासा का नागरिक चाहे हो जिस देश में रहता हो जिस परदेश में रहता हो हमें उसकी मदद करनी चाहिए और ये बहुत अच्छा लगा और खेसारी मुहिम को छोड़िये मत इस मुहिम को चलाते रहे इस मुहिम को और आगे तक लेके जाए ताकि जादा से जादा उस बच्चे का मदद हो सके मैं आज लाइब में किसी का नाम नहीं ले रहा हूं तो प्लेज आप दुखी मत होएगा क्योंकि मैं किसी और माध्यम के लिए मैं वाद भी देना चाहता हूं कि सारी नाम जरूर है लेकि इस फॉंडेशन में बहुत सारे लोग जुड़े हूं जो कि सुरू डे से इसकारी को कर रहे हैं तो आप लोग बधाई के पात रहें और जो भी फॉंडेशन है मैं सब को कहना चाहता हूं कि आप लोग भी प्ले पूरत है जब तक वो 16 कडूर नहीं हो जाता है उस बच्चे को हम वो इंजेक्शन नहीं दिला देते हैं तब तक हम चैन से नहीं बैठेंगे और इस सब का देतो है प्लीज आप लोग उस बच्चे के लिए जो हो सकता है करिए और कंपनी मालिक हमारे जितने भी है प्लीज आ लवी आल थैंक यो सो मच